नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS चैनल की इस नई वीडियो में। आपने देखा होगा कि पिछले कुछ समय से लगातार रेड सी यानी कि लाल सागर चर्चा में बना हुआ है। अब इस पूरे परिदृश्य में भारत भी सामने आता हुआ दिखाई दे रहा है। दरअसल खबर यह है कि हाल ही में यमन के हौथी विद्रोहियों ने भारत के एक टैंकर जहाज पर हमला किया है, जिसकी वजह से जहाज को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। हालांकि अच्छी बात यह रही कि भारत का जो क्रू उस पर मौजूद था उसको किसी भी तरह के जान माल के नुकसान का सामना नहीं करना पड़ा। तो आज इस वीडियो में हम इसी विषय पर विस्तार से बात करने की कोशिश करेंगे। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले वीडियो की जो रूपरेखा है एक बार उस पर बात कर लेते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले हमने न्यूज़ यानी कि खबर पर बात कर ली है। खबर को जानने के बाद हम लाल सागर के इंपॉर्टेंस पर बात करेंगे कि आखिर लाल सागर इतना ज़रूरी क्यों है, इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, उसको भी समझेंगे। हौथी विद्रोही कौन है उन पर भी बात करेंगे। इसके अलावा लाल सागर में हमले क्यों हो रहे हैं, हमले क्यों किए जा रहे हैं, इसको भी समझेंगे। और साथ ही ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन पर भी हम बात करने वाले हैं। अंत में एक प्रश्न पर भी चर्चा होगी। प्रश्न जो है वो प्रीलिम्स का है और आप वीडियो में बताए गए तथ्यों के आधार पर, तमाम फैक्ट्स के आधार पर, तमाम कॉन्सेप्ट्स के आधार पर आसानी से उस सवाल को हल कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो पूरा विषय है आपका सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो से जुड़ता है और आप इसे अंतर्राष्ट्रीय संबंध और अन्य देशों के साथ भारत की नीति जैसे खंडों से आप इसको जोड़कर देख सकते हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं जो रेड सी है, लाल सागर है, उसके इंपॉर्टेंस को एक बार समझते हैं। रेड सी क्या है? तो रेड सी एक वाटर बॉडी है, एक जल निकाय है जिसका जिसकी जो कुल लंबाई है वो तकरीबन आपको 2000 किलोमीटर के आसपास दिखाई दे जाएगी। यानी कि रेड सी जो है वो तकरीबन 2000 किलोमीटर लंबा है और ये जो हमारी वाटर बॉडी है, ये वाटर बॉडी हमारे भूमध्य सागर को यानी कि मेडिटेरेनियन सी को हमारे हिंद महासागर यानी कि Indian Ocean से कनेक्ट करती है। कनेक्ट कैसे करती है? तो इसमें बीच में एक नहर और पड़ती है, एक कैनाल पड़ता है जिसमें आपका नाम है स्वेज नहर। आपने इसकी इसको इसकी चर्चा बहुत बार सुनी होगी। बीते दिनों ये खबर चर्चा में तब आई थी ये नहर जब यहाँ पर एक जहाज अटक गया था, जिसकी वजह से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भारी मात्रा में प्रभावित हुआ था। तो ये हमने इस पूरे इस पूरी वाटर बॉडी की बात की। और अगर आप इसकी इंपॉर्टेंस की बात करेंगे कि ये पूरा रीजन किस लिहाज से इंपॉर्टेंट है, तो आंकड़ों को अगर आप देखेंगे तो 2023 की जो पहली छमाही रही, यानी 2023 के जो पहले छह महीने रहे, उन छह महीनों के दौरान स्वेज नहर से, लाल सागर से प्रतिदिन तकरीबन 9.2 मिलियन बैरल तेल का प्रवाह हो रहा था। यानी इतना तेल जो है वो हर दिन यहां से गुजर रहा था। अगर व्यापार के मामले में बात करें, इंटरनेशनल ट्रेड की बात करें, तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जो है यहां से तकरीबन 12% अंतर्राष्ट्रीय व्यापार इस जगह से होकर गुजरता है, लाल सागर से होकर गुजरता है, स्वेज नहर से होकर गुजरता है। तो ये इस पूरे रीजन की हमने बात की। अब एक बार इसको मैप पर भी देख लेते हैं।
मैप पर अगर आप देखेंगे तो ये वाला जो पूरा रीजन है यहाँ पर आपको Indian Ocean दिखाई देगा और यहाँ पर आपको मेडिटेरेनियन सी दिखाई देगा, यानी कि भूमध्य सागर दिखाई देगा। ये वाला जो पूरा रीजन है यहाँ पर आ, थोड़ा आप आगे बढ़ेंगे, थोड़ा यहाँ पर आएंगे तो आपको गल्फ ऑफ ईडन दिखाई देगा। गल्फ ऑफ ईडन से अगर आपको Red Sea तक जाना है तो आपके बीच में एक स्ट्रेट पड़ती है, स्ट्रेट का नाम है बाब अल मंडेब स्ट्रेट। इस स्ट्रेट से आप गुजरेंगे तो आगे जाएंगे, आप रेड सी में जाएंगे, यानी कि तकरीबन 2000 किलोमीटर लंबा ये जो पूरा पूरी वाटर बॉडी है, आप यहाँ पर जाएंगे। और इसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगी स्वेज नहर, यानी कि स्वेज कैनाल, और स्वेज कैनाल से निकल करके आप आसानी से मेडिटेरेनियन सी में पहुंच सकते हैं। और इसके बाद ये पूरा रीजन इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ से जब आप स्वेज नहर को क्रॉस करेंगे तो उसके बाद आपके लिए यूरोप तक पहुंचना बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा। तो पहले यूरोप तक पहुंचना, यानी कि जब स्वेज नहर का निर्माण नहीं हुआ था 1800 के आसपास, तो वहां पर आपका यूरोप तक पहुंचना बहुत लंबा रास्ता था, लेकिन स्वेज नहर के निर्माण के बाद यूरोप तक पहुंचना बहुत ज्यादा आसान हो गया था। तो इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिहाज से इस पूरे रीजन को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। और ऐसे में अगर इस रीजन में कोई भी समस्या आती है तो वो दुनिया के देशों को प्रभावित करती है, दुनिया की इकोनॉमी को प्रभावित करती है, दुनिया के बाजारों को प्रभावित करती है। तो ये हमने इस पूरे रीजन को समझा। अब हम आगे बढ़ते हैं और हौथी विद्रोहियों पर बात करते हैं कि जो लोग हमला कर रहे हैं वो कौन है। तो हौथी विद्रोहियों की अगर बा, आप बात करें तो ये यमन के उग्रवादी समूह है, एक यमन का एक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसको ईरान का समर्थन जो है प्राप्त है। और ये जो अस्तित्व में आया था, जो बहुत ज्यादा चर्चा में आया था, लाइमलाइट में आया था, वो 2014 में आया था। 2014 में ईरान ने जो यमन की तत्कालीन सरकार थी उस सरकार को गिराने के लिए इस समूह को अपना समर्थन दिया था और इस पूरे समूह ने यमन की राजधानी पर कब्जा स्थापित कर लिया था। अब आपको कमेंट बॉक्स में यह बताना है कि यमन की राजधानी का नाम क्या है, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में यमन की राजधानी का नाम बताइए। और अगर वर्तमान समय की बात करें तो वर्तमान समय में ये जो पूरा ग्रुप है हौथी समूह, ये यमन के उत्तरी और पश्चिमी हिस्से पर अपना नियंत्रण स्थापित कर चुका है, यानी इस हिस्से को ये कंट्रोल करता है। इसके बाद 2014 में जब यमन यमन की सरकार को गिराने की कोशिश की गई थी ईरान के बैक्ड इस समूह की ओर से, तो 2015 में आपका सऊदी अरब भी पिक्चर में आया था, क्योंकि सऊदी अरब जब जब आप मुस्लिम जगत की बात करते हैं तो वहां पर सऊदी अरब और ईरान के बीच में आपको एक अलग तरह की इक्वेशन देखने को मिलती है। तो 2015 में आपका जो सऊदी अरब है उसके नेतृत्व में एक नया गठबंधन बनाया गया, जिसका प्राथमिक लक्ष्य ये था कि यमन की जो सरकार गिराई गई थी उस सरकार को वापस यमन में बहाल किया जा सके। तो इस तरह से हमें यमन में सऊदी अरब और ईरान के बीच में एक प्रॉक्सी वॉर देखने को मिला था, एक प्रॉक्सी युद्ध देखने को मिला था। और ये युद्ध जो है लगातार चलता रहा है और लगातार इसकी वजह से यमन की जो आम जनता है उसको भयानक संकट का सामना, उसको मानवीय संघर्ष का सामना करना पड़ रहा है। और ऐसी कई रिपोर्ट बताती हैं कि इस पूरे युद्ध के परिणाम स्वरूप अब तक तकरीबन एक लाख पचास हजार से ज्यादा सैनिकों और आम नागरिकों को अपनी जान गंवानी पड़ी है।
तो ये हमने हौथी विद्रोहियों की बात की, पूरे ग्रुप की बात की, यहाँ की इक्वेशन क्या है उस इक्वेशन को भी हमने समझ लिया है। अब आपके मन में सवाल ये आएगा कि यहाँ पर कहीं भी जो पूरा युद्ध है वो आपका ईरान यहाँ पर एक पिक्चर में है, सऊदी अरब पिक्चर में है, यमन पिक्चर में है, तो आखिर ये लोग भारत के जहाज़ों पर हमला क्यों क्यों कर रहे हैं, ये अमेरिका के जहाज़ों पर हमला क्यों कर रहे हैं, इजराइल के जहाज़ों पर हमला क्यों कर रहे हैं? तो उसको समझने के लिए हमें इस पूरे टॉपिक पर आना होगा। तो ये जो इजराइल के समर्थित हौथी विद्रोही हैं, ये उस पूरे रीजन में हमला कर रहे हैं ताकि इन ये जो लोग जो हैं वो फिलिस्तीनी समूह हमास के प्रति अपना समर्थन व्यक्त करना चाहते हैं। तो इसी समर्थन को देखते हुए वो लगातार लाल सागर की ओर से जो भी जहाज गुजर रहा है उसे ये मान के चल रहे हैं कि ये जहाज इजराइल की सहायता के लिए जा रहा है और इसलिए वो उस जहाज पर हमला कर रहे हैं। तो ऐसे में लगातार गाजा में जो इजराइल का आक्रमण है वो बढ़ता वो बढ़ता जा रहा है। सात अक्टूबर से उसकी शुरुआत हुई थी और अभी तक बीस हजार से ज्यादा लोगों को इजराइल के आक्रमण की वजह से अपनी जान गंवानी पड़ी है। तो ऐसे में जो हौथी विद्रोही हैं उनका कहना है कि जब तक इजराइल गाजा पर अपने हमले को नहीं रोकेगा, हमास पर अपने हमले को नहीं रोकेगा, हम भी यहाँ पर लाल सागर में अपने हमले को नहीं रोकने वाले हैं। वो भी लगातार अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बाधित करते रहेंगे। साथ ही हौथी हौथी विद्रोहियों की ये भी मांग है कि गाजा में जल्द से जल्द भोजन और मेडिसिन की सप्लाई भी सुनिश्चित की जाए। तो इन्हीं तमाम मांगों को बढ़ावा देते हुए हौथी विद्रोहियों द्वारा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बाधित करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि जो समुद्री मार्ग से व्यापार होता है वो इंटरनेशनल इकोनॉमी के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है, क्योंकि बहुत बड़ी मात्रा में ट्रिलियन डॉलर्स में व्यापार आपको समुद्री मार्ग से देखने को मिलता है। तो ऐसे में अगर वो व्यापार बाधित होगा तो परिणाम स्वरूप आपकी इंटरनेशनल जो इकोनॉमी है उस पर भी आपका प्रभाव जरूर तौर पर देखने को मिलेगा। तो इसी वजह से जो हौथी विद्रोही हैं उन्होंने ये तरीका चुना है हमास को अपना समर्थन व्यक्त करने का, और शायद इसका प्रभाव भी हमें देखने को मिल रहा है। दुनिया की जो कई बड़ी शिपिंग कंपनियां हैं उन्होंने लाल सागर से अपने व्यापार को रोक दिया है, उन्होंने दूसरे मार्ग को अपनाने की कोशिश की और जब दूसरा मार्ग अपनाया जाएगा तो वहां पर बहुत डॉलर खर्च होने वाले हैं। तो इंटरनेशनल इकॉनमी पर उसका प्रभाव पड़ेगा, उन कंपनियों पर इसका प्रभाव पड़ेगा, अंतर्राष्ट्रीय शेयर बाजार पर भी इसका प्रभाव देखने को मिल सकता है। तो ये जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है उनके लिए जो इशू है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और इसी वजह से अमेरिका ने इस पूरे इशू से निपटने के लिए एक नए ऑपरेशन की भी शुरुआत की है। इस नए ऑपरेशन, इस नए अलायंस का नाम है ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन। तो अमेरिका की ओर से इस ऑपरेशन की शुरुआत की गई है। ये अमेरिका के नेतृत्व वाला एक बहुराष्ट्रीय नौसैनिक अलायंस है, एक गठबंधन है, एक, एक अलायंस है जिसका प्राथमिक उद्देश्य ये है कि जो लाल सागर है वहां से गुजरने वाले वाणिज्यिक व्यापार यानी कि कमर्शियल ट्रेड को सुरक्षा दी जा सके, कमर्शियल ट्रेड में और ज़्यादा सेफ्टी सुनिश्चित की जा सके। और भारत का जो जहाज़ है, भारत के जहाज़ के जो क्रू थे उन्होंने सबसे पहले इसी ऑपरेशन के तहत अमेरिका ने जो जहाज़ भेजा है उस जहाज को संपर्क किया था और उसी संपर्क का परिणाम है कि भारतीय क्रू अब सुरक्षित है। तो ये अमेरिका का ऑपरेशन हुआ, इसमें तकरीबन 20 से के आसपास देश शामिल हैं। हालांकि अभी तक अमेरिका के अलावा किसी भी देश ने औपचारिक तौर पर इस गठबंधन में हिस्सा लेने की घोषणा नहीं की है। तो ये हमने इस पूरे विषय की बात की, हमने पूरे ऑपरेशन को समझ लिया है। तो यहाँ पर ये विषय जो है वो समाप्त होता है। अब अंत में हम एक सवाल की भी बात कर लेते हैं। आज का हमारा जो सवाल है वो आप जानते हैं प्रीलिम्स का है और आप वीडियो में बताए गए तथ्यों के आधार पर आसानी से उस सवाल को हल कर सकते हैं। क्या है आज का हमारा सवाल? हमारा सवाल है कि लाल सागर यानी रेड सी निम्नलिखित में से किन जल निकायों को आपस में जोड़ता है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए हिंद महासागर, ऑप्शन बी भूमध्य सागर, ऑप्शन सी प्रशांत महासागर या फिर ऑप्शन डी अंटार्कटिक महासागर। तो आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में सवाल का जवाब दे दीजिए। तो यहाँ पर आपके दो ऑप्शन ठीक हैं, तो दोनों ऑप्शन कौन-कौन से हैं उन दोनों ऑप्शंस को आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में दोनों ऑप्शंस का जवाब दे दीजिए कि कौन-कौन से ऑप्शंस इसमें से ठीक हैं। मुझे उम्मीद है कि वीडियो में जिन बिंदुओं की बात की गई है, जिन खंडों की बात की गई है, वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इससे जुड़ा कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। चलिए मिलते हैं अब आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।